हाय माय डियर फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे गुणसूत्रों के प्रकार और ये आपका लास्ट टॉपिक है। इसके बाद हमारा ये चैप्टर भी पूरी तरीके से फिनिश हो जाएगा। देखिए गुणसूत्रों के प्रकार यानी टाइप ऑफ chromosomes. chromosomes के यहाँ पर हमें फोर टाइप दे रखे हैं। कितने? फोर टाइप दे के रखे हैं। तो देख लीजिए वो फोर टाइप कौन कौन से हैं। ओके क्लास, देखिए आपको सबसे पहले ये ध्यान रखना होगा कि क्या है टाइप हमारे फोर है। सबसे पहला है ऑटोसोमल क्रोमोसोम, दूसरा है सेक्स क्रोमोसोम जिसे कहते हैं हम लिंग गुणसूत्र, ठीक। अब देखिए जो ऑटोसोमल क्रोमोसोम होते हैं वो क्या होते हैं। यह लिंग से संबंधित लक्षणों को छोड़कर सभी प्रकार के कायिक लक्षणों को, ठीक है, लक्षणों का निर्धारण करते हैं। इनकी संख्या मानव में कितने होती है? फोर्टी फोर होती है। देखिए मानव गुणसूत्र होते कितने हैं? फोर्टी सिक्स। कितने होते हैं? फोर्टी सिक्स होते हैं, है ना। तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। कितने जोड़े होते हैं? तेईस जोड़े, जोड़े पेयर्ड में होते हैं, पेयरिंग होते हैं। क्या है यहाँ? पेयर में होते हैं, ठीक। तो जो हमारे पेयर है, अगर इन्हें अनपेयर्ड देखेंगे तो कितने हो गए? फोर्टी सिक्स हो गए, है ना। तो फोर्टी सिक्स में से जो फोर्टी फोर हैं वो हमारे हो गए ऑटोसोमल, और बाकी के बचे हुए कितने हैं? ओनली टू हैं। तो वो टू क्या होते हैं? लिंग गुणसूत्र यानी सेक्स क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है। ये लिंग का निर्धारण करते हैं, सेक्स डिटर्मिनेशन करते हैं। इनकी संख्या दो होती है। जो मेल होते हैं यानी जो पुरुष होते हैं उसमें क्या होता है? एक्स वाई, ठीक है। तथा मादा में क्या होता है? एक्स एक्स होता है। इसीलिए कहते हैं जो मेल क्या है डिसाइड करता है, मेल का जो स्पर्म होता है उससे डिसाइड होता है, उसके गुणसूत्रों से डिसाइड होता है कि क्या है जो बॉन्ड होने वाला बेबी है वो मेल होगा या फीमेल। अंडरस्टैंड क्लास? चलिए इसके बाद हम दूसरा वाला देखते हैं। इसका दो और हैं टाइप, वो देख लेते हैं। अच्छा अब देखिए दो टाइप और हैं, पर आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही होगी, वो मैं यहाँ क्लियर कर देना चाहती हूँ, क्योंकि ऑफलाइन में यही कंफ्यूजन है तो ऑनलाइन वाले बच्चे तो बोल नहीं पा रहे हैं, है ना। और कमेंट तो आप करते ही नहीं हो, और बहुत सारे बच्चों ने अभी देखना ही नहीं शुरू किया है, तो इसीलिए हमें पता नहीं है। सो लिसन गाइस, ये क्या है जो हमारा सहायक गुणसूत्र होता है और भी एक टाइप है, उसे क्या कहते हैं विशाल क्या यानी बिग क्रोमोसोम जो होते हैं वो कैसे हैं। तो ये जो है हमारी बॉडी में प्रेजेंट कैसे होते हैं। कई लोग कहेंगे कि मैम आपने तो अभी बताया कि कितने होते हैं, सिर्फ और सिर्फ हमारे होते हैं फोर्टी सिक्स, तो फोर्टी सिक्स तो हो गए काउंटिंग के अकॉर्डिंग, फिर अब ये कैसे हो रहा है, तो उस चीज़ को आप समझिए। देखिए जो सहायक गुणसूत्र होते हैं उनके बारे में पहले जानते हैं। ये गुणसूत्र छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं, गुणसूत्र के क्या होते हैं? छोटे-छोटे गुणसूत्र। लेकिन हम इसे नज़रअंदाज तो नहीं कर सकते ना कि ये भी क्या है, गुणसूत्र के ही टुकड़े हैं ना बेचारे, तो उन्हें हमने क्या कह दिया, गुणसूत्र कह दिया। टुकड़े हैं लेकिन हैं तो गुणसूत्र। सो इनको भी हमने क्या रखा है, टाइप में रखा है, जिनमें गुणसूत्र बिंदु नहीं पाया जाता है और सहायक गुणसूत्र अर्धसूत्री विभाजन यानी मियोसिस में भाग नहीं लेते हैं, ठीक। देखो ये इस तरीके से होते हैं क्रोमेटिड के रूप में, ठीक है। आधा गुणसूत्र बेचारा कहीं इधर उधर जाता रहता है, तो उसे हमने सोचा इसे भी हम अपने ग्रुप में रख लेते हैं, इसका एक अलग नाम रख देंगे, ठीक है। आनुवांशिक रूप से निष्क्रिय होते हैं, ठीक है, निष्क्रिय होते हैं यानी अनएक्टिव होते हैं। इसकी खोज किसने की थी? विल्सन द्वारा की गई थी। ध्यान रखेंगे, विल्सन कभी-कभी पूछा जाता है। मनुष्य में प्रत्येक 1500, ठीक है, लगभग एक व्यक्ति में सहायक गुणसूत्र होते हैं। अब सोचो जरा कितने होते हैं, 1500, ठीक है, सहायक गुणसूत्र। उसमें कुछ मानसिक या शारीरिक असमानताओं से जुड़े होते हैं, ठीक है। जो मानसिक और शारीरिक, जैसे कि कुछ फिजिकल कंडीशन, कुछ मेंटल प्रॉब्लम होती है कुछ लोगों को, तो ये गुणसूत्र ही उनको हैंडल करते हैं, यानी उनके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। देखिए ये हमारा लास्ट टाइप है विशालकाय क्रोमोसोम यानी जाइंट क्रोमोसोम। क्या कहेंगे हम इसे? Giant chromosome. Giant chromosome two types के होते हैं। कितने टाइप्स के? टू टाइप टाइप्स के। ये ह्यूमंस में नहीं होता। किसमें नहीं होता? ह्यूमंस में नहीं होता और जीवों में होता है, जैसे कीट पतंगों में भी होता है। तो उनके बारे में भी हमें जानना बहुत ज़रूरी है। क्रोमोसोम तो क्रोमोसोम है, चाहे किसी के भी अंदर हो। तो देखो इसकी खोज किसने की? ईजी वाल्विनिया ने। वाल्विनियानी एक बहुत बड़े हमारे रह चुके हैं खोजकर्ता, ठीक है, वैज्ञानिक हैं। तो उन्होंने किसकी खोज करी है? पॉलीटीन गुणसूत्र की, ठीक है, पॉलीटीन क्रोमोसोम की ने डाइ डाइपेटेरा, जो डाइप्टेरा है, डाइप्ट्रोन कीटों के लार्वा की लार ग्रंथि में की। जो डाइप्ट्रोन है ना, एक क्या है आपका कीट है, ठीक है, एक इंसेक्ट है, उसके लार्वा के लार में, लार्वा पता है ना, जो वो बेबी वाले पहले स्टेज होते हैं, जैसे उसे क्या कहते हैं, लार्वा कहते हैं। तो लार्वा लार्वा की लार में की, ठीक है, लार्वा का जो लार था उसमें की है। पॉलीटीन गुणसूत्र कोलर द्वारा दिया गया। इसमें कई क्रोमोनीमा होते हैं, इसलिए इसे पॉलीटीन गुणसूत्र कहा गया, क्योंकि बहुत सारे क्रोमोनीमा हैं तो क्या कह दिया, पॉलीटीन क्रोमोसोम। इसके कई क्रोमोनीमा क्रोमोमियर से जुड़े रहते हैं और प्रत्येक क्रोमोनीमा में पफ क्षेत्र और गैर पफ क्षेत्र होते हैं, ठीक है। पफ क्षेत्र में बाल विज्ञान छल्ले होते हैं और जो डीएनए और आरएनए और प्रोटीन से बने होते हैं, ठीक। अभी आपको मैं इसका वो दिखा दूंगी थोड़ा सा, ठीक है। काफ़ी अजीब है इसका, क्यों देखो कुछ इस तरीके का दिखता है। अगर मैं आपको बताऊं तो ये देखो, ये है, फिर ये थोड़ा सा ऐसे मोटा आएगा, फिर ये ऐसे करके लंबा से, ये इसकी क्या है, संरचना है। ये जैसे हमारा गुणसूत्र कैसा दिखता है, इस तरीके का दिखता है कुछ, है ना? तो ये वाली संरचना हो गई हमारे गुणसूत्र की। अब ये है कौन सा वाला जो हम इंसेक्ट में खोजा गया है, डायप्टेरॉन में। डायप्टेरॉन में जो खोजा गया है वो ऐसा है, क्रोमोसोम बाहर से उसकी बाहरी जो फिजिकली है, ठीक है, उसकी बॉडी कुछ इस तरीके की है। हम्म, आगे मैं आपको इसका डायग्राम भी दिखा दूँगी शॉर्ट वीडियो में, जिससे कि क्या रहेगा आप लोग अच्छे से समझ लेंगे। चलिए तो आगे देखते हैं थोड़ा सा। ड्रोसोफिला मेलेंगेस्टर में इसकी आमाप कितनी थी? जो ड्रोसोफिला होता है आपको पता है ना, मेलेंगेस्टर जो ड्रोसोफिला मक्खी होती है, फ्लाई है ना, जिसके बारे में क्या किया था मॉर्गन ने हमारे गुणसूत्र के बहुत सारे मतलब नियम दिए हैं, बताया है, ठीक है। तो वही उसमें कितनी थी उसकी, 2000 म्यू थी होती है, ठीक है। इन गुणसूत्रों में हल गहरी व हल्की अनुप्रस्थ पट्टियों के विशिष्ट अनुक्रम होती है। गहरी पट्टियाँ यूक्रोमेटिन तथा हल्की पट्टियाँ हेटेरोक्रोमेटिन कहलाती है। इन गुणसूत्रों में गहरी पट्टियों पर लूपनुमा पफ बन जाते हैं और इन विशिष्ट लूपों को बालविज्ञानी लूप कहते हैं। इन लूपों में एमआरएनए का संश्लेषण होता है। गैर पफ क्षेत्र छल्ले के होते हैं, लेकिन जो बैंड पट्टियाँ होती हैं वो इंटरबैंड से बनी होती हैं और ये क्रोमोसोम एंट्रोमोसिस द्वारा बनते हैं। ये कीट के लार्वा में कायांतर को बढ़ाया बढ़ावा देते हैं, कायांतरण को बढ़ावा देते हैं। जो कीट का लार्वा होता है यानी उसकी मेटाफेज जो होती है ना, मेटाफेज स्टेज, उसमें क्या करते हैं, प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं। चलिए ये तो हो गए हमारे क्रोमोसोम के टाइप। इसका और एक रह गया है वो देख लीजिए। हम देखिए कि ये लास्ट है, मैंने बताया था ना जो जॉइंट क्रोमोसोम होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, ठीक। एक के बारे में हम पढ़ लिया है और दूसरा है आपका लैम्ब्रस क्रोमोसोम, ठीक। तो देखिए जो कशेरुकी के परिवर्धनशील अंडाणु के गुणसूत्रों का आकार लैंप साफ करने वाले ब्रश जैसा होता है। कैसा होता है, देखो जैसे ये हो गया सीधा और इसमें इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से होते हैं। ये कैसा होता है, जैसे हमने ब्रश देखा होगा ना लैम्प साफ करने वाला होता है, एक इस तरीके से सीधे सीधे होती है और ऐसे ऐसे करके कुछ कांटे कांटे जैसे, तो बिल्कुल यही आकार की किसकी होती है, हमारे लैम्ब्रस क्रोमोसोम की, इसीलिए इसका नाम ही रख दिया लैम्ब्रस क्रोमोसोम, ठीक। देखो इस गुणसूत्र का मुख्य केंद्रीय कुछ डीएनए तथा डीएनए का लूप होता है और जो डीएनए और आरएनए से बनते हैं, इसकी खोज किसने की, रुक्ट ने की है। लैम्प्रस गुणसूत्र स्तनधारियों को छोड़कर अधिकांश जानवरों के बढ़ते ऑक्टेन यानी अपरिपक्व अंडे में पाए जाने वाले गुणसूत्र का एक विशेष रूप है, ठीक। ये कहाँ पर होता है? जो जानवर होते हैं ना, उनके भी एनिमल्स होते हैं, वो अपरिपक्व जो उनके अंडे होते हैं, जो उनके गर्भ में ही रहते हैं, शिशु बनने के पहले की जो स्टेज होती है उसमें पाए जाते हैं, ठीक है। ये शार्क, उभयचर, सरीसृप और पक्षियों के प्राथमिक अंडक में अर्धसूत्री विभाजन के प्रोफेज वन के डिप्लोटीन अवस्था में पाए जाते हैं। वे अंडों को यौन के संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसमें एक मुख्य अक्ष होता है जिसमें डीएनए और प्रोटीन से बने दो क्रोमोनिमा होते हैं, ठीक है। देखो जो एग्स होते हैं ना, जिसे जैसे कि बर्ड्स हो गए, स्तनधारी जो होते हैं, मतलब जो सरीसृप हो गए हैं, ठीक है, उभयचर हो गए, पक्षी हो गए, इनके जो अंडे होते हैं, ठीक है। तो अंडे से जो बर्ड बनने की प्रोसेस होती है उसमें क्या हमारा लैम्ब्रस क्रोमोसोम बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक। देखिए जो जीन क्या होता है, ये टाइप नहीं है, ये ओनली दो पॉइंट मैंने दे रखे हैं कि बहुत से बच्चों को नहीं पता है और हमारे बहुत सारे दोस्तों को भी नहीं पता है। तो जब तक हम नहीं जानेंगे कि जीन और जीनोम क्या होते हैं और इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, तब तक हम दूसरे चैप्टर को नहीं पढ़ सकते। इसलिए ये दोनों पॉइंट मैं आपको अच्छे से समझा दे रही हूँ आज। क्या है जीन? जीन किसने दिया था? जीन सब जॉन हंसन ने दिया था। ये आप पढ़ते आ रहे होंगे एट्थ से लगभग, ठीक है। देखो आधुनिक शोध के अनुसार एक जीन डीएनए के एक ऐसा खंड है जो किसी एक विशिष्ट प्रकार की प्रोटीन यानी एंजाइम के संश्लेषण का नियमन करता है। इस भाग को सिस्ट्रॉन भी कहते हैं। देखिए कंफ्यूज मत होना, जीन और सिस्ट्रॉन एक ही चीज़ है, ठीक। इन जीनों को माध्यम से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आनुवंशिक लक्षण हस्तांतरित होने होते हैं, अतः जीन ही आनुवंशिक गुणों के उत्तरदायी हैं। तो क्या है, आपने देखा होगा हम कहते हैं ना जीनोटाइप, तो क्यों जीनोटाइप? क्योंकि उनके जीन अलग अलग होते हैं, है ना। और मतलब जीन की हम आंतरिक संरचना देखते हैं कि फिनोटाइप बाहर की होगी, जीनोटाइप अंदर की। तो वही है ये जो गुणसूत्र हैं, ठीक है, उन पे क्या होते हैं, जीन लगे होते हैं, जिनमें होता है आनुवांशिक संदेश जो जाता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक। अब देखिए जीनोम क्या है। जीनोम एक अगुणित गुणसूत्र के समुच्चय को जीनोम कहते हैं, जो अगुणित गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। द्विगुणित भी होते हैं, अगुणित यानी हैप्लोइड जो आपका है क्रोमोसोम, उनके समुच्चय को, उनके गुच्छे को क्या कहते हैं, जीनोम कहते हैं। जैसे एक युग्मक में उपस्थित कुल गुणसूत्र, मान लो कोई युग्मक है उसमें कितने होते हैं। अब देखो कैरियोटाइप किसी जाति के कुल गुणसूत्रों की आकारिकी को कैरियोटाइप कहा जाता है, ठीक। कैरियोटाइप कि किसी जाति में जो गुणसूत्र के आकारिकी को क्या कहते हैं, कैरियोटाइप कहते हैं। अब आप लोग इसे समझ गए होंगे अच्छे तरीके से, आई होप सो सबको समझ में आया हो। इसके बाद मैं एक शॉर्ट वीडियो बना के अपलोड कर दूंगी जिसमें आपका सभी डायग्राम रहेंगे। बेटा वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और फिर उससे क्या होता है, देखिए टाइम की बहुत शॉर्टेज है। ऑनलाइन भी आप लोग को पढ़ाना है, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। तो ऑनलाइन तो आप लोग जानते ही हैं कि बस इसीलिए पढ़ाना होता है कि क्या है, आपका कोई भी पॉइंट अगर क्लास में छूट जाता है तो आप घर जाइए, आराम से उसे ऑनलाइन स्टडी कर लीजिए। ओके क्लास, तो टुडे इज़ इनफ, आज के लिए बस इतना ही। और नेक्स्ट डे या फिर सम टाइम अगर मुझे टाइम मिलता है तो मैं एक छोटा सा शॉर्ट वीडियो ज़रूर ही बना दूँगी। वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं और वीडियो अच्छी लगे तभी लाइक करना, नहीं तो डिसलाइक करना, पता तो चले। Thank you for watching video.